वेल्कम गाइस तो माई चैनल आरजी क्लासेज दिस इस रिप्पी अगरवाल जो जिन्नों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया उनको बहुत बहुत थैंक की और जो मेरी यह वीडियो फस्ट एक देख रहे हैं प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ मे बेल आइकन को फ्रेस भी कीजिए जिसे जो भी इंपोर्टन इंफ्रमेशन है या नहीं हो वीडियो से भी आपको मिलती रहें अभी मेरा आज ये निरेशन का जो टॉपिक है बिल्कुल कम्प्लीट हो जाएगा फिर हम मूव करेंगे सेकलोजी पे जिसमें हम आपको मोस्ट इंपोर्टन बाते बताने बताऊंगी जो आपके लिए बहुत यूस्फुल रहेगी जितने भी हमारे टैट एक्जाम रहेंगे लाइक एच्टैट सी टैट उन सबी के अंदर वे आपके लिए काफिर ज़दा हेल्फुल रहेगी आप मेरे कहने पे मज़ जाएगा पहले व तो यह imperative sentences like हम जब किसी को कोई order दे रहे है किसी को कोई advice दे रहे है को suggestion दे रहे है ठीक है तो यह सारी चीज़े हमारे किसी में आएगी imperative sentences के अंदर आएगी देखिए अब देखिए इसके rules क्या है the reporting verb is changed to order, request, advice or some other suitable word आप सब को याद होगा कि हमने last वीडियो में आपने चीज़ देखिए assertive में जब sad की जगह हम क्या लगाते हैं told ठीक है क्योंकि वहाँ पर एक general statement हो रही है एक simple सी बात हो रही है तो वहाँ पर हमने told का यूज़ किया interrogation की अंदर हम क्या यूज़ करते है ask ठीक है inquire यानि ऐसे verbs ऐसे मतलब ऐसे चीज़ से हम replace करते है जो ways to table होती है यानि interrogative हम को चीज़ पूछ सकते है को कोश्यरास कर सकते है तो वहाँ पर हमने ask का यूज़ किया लेकिन imperative में हम reporting वर्प के जगह क्या लगाएंगे यानि जो भी sad होगा direct speech के अंदर sad को किसमे convert करेंगे request में, advice में, order में यह जो भी उस sentence के according suitable रहेगा उसके according हम reporting वर्प यानि sad को change करेंगे ठीक है तो आप सबसे पहले tense की form पहचानी है कि जो tense है अजर्टीव में है, imperative में है, फिर interrogative में है then आप reporting वर्प को change कीजिए यह आपके लिए पहली tip है जो आपको धियान देनी है ठीक है the verb of the reported speech is changed into an infinitive, infinitive का मतलब जहाँ पर हम conduction जैसे हम dad का यूज करते थे है, interrogation यह हम if का यूज करते थे तो क्या दिया, order दिया, the principal said reporting वर्पेस को हमने change किया, order में, किसको दिया, order PN को, the principal ordered the PN, अब यहाँ पर हम inverted commerce को हटा कर क्या लिख देंगे, to, to ring the bell immediately, clear, okay, हम next remove करते है, the doctor said to me, यहाँ पर डॉक्टर ने मुझे कहा, stop eating fried and spicy food, यानि तला हुआ और ज्यादा मसाले दर खाना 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 बंद करो, तो जो डॉक्टर ने मुझे एक तरह की सिलाही तो दी है, तो the doctor advised me, पहले आप यह देखिए, कि sentence है, कौन सा, यह imperative आपसे भी को मालूम है, ठीक है, अब उस चीज़ को पहचान कर, यहाँ पर आप reporting work को change कीजिए, तो यहाँ पर मुझे डॉक्टर ने क्या दी, advise दे, the doctor advised me, inverted commas को हटा कर, to stop eating fried and spicy foods, ठीक है, लेकिन अगर मानीजे कोई ऐसा sentence यहाँ पर pronounce का use किया गया है, तो आप pronounce या tenses को उसी रूल के according change करेंगे, जो हम लास studio म already discuss कर चुकी है, I hope आपकी narration या reported speech से related जितने भी doubt रहे होंगे, मेरी इस videos के थुरू आपकी clear हो गए होंगे, मैंने YouTube में अलग से playlist का section बनाया है, जहाँ पर आपको category wise videos मिलेगी, like मैंने text के लिए अलग से playlist बनाई है, मतलब अलग से category बनाई है, IBM यानि international business environment के लिए अलग से category इंग्लिश में मैंने दो टोपिक बिल्कुल complete करा दिये हैं, tenses और reported speech जिसको हम direct or indirect speech भी कहते हैं, मैंने भी आपको आज complete करा दिया, मैंने उसके लिए भी playlist section में अलग से category बनाई है, अगर आपको मेरी complete videos देखनी है तो आप directly नेरे चैनल पर arrive करके सिधा playlist में जाके आप उन सब्सक्राइब करें, अब मैं स्टार्ट करूँगी psychological portion, मैं morning में डालूँगी nets related videos and evening में में डालूँगी एच्टेट और सीटेट वीडियो जिससे हमारे जो प्रिपरेशिन होती रहेगी and दूसरी बात, अक्सर लोगों का ये एक problem हा रही है कि हम net की त्यारी और होना चाहिए, जो net है वे अप NTA conduct कर रही है, National Testing Agency conduct कर रही है, ठीक है, जो net का paper है, वे हमारा होता है, post graduation level का, समझ रहे हैं मेरे बात यानी, जो post graduate candidates है, वे ही eligible है, net का exam देने के लिए, और estet का exam सिर्फ जिसने beard कर रखी है, वे eligible है, clear, तो अगर आप net की त्यारी कर रहे हो, तो आपका estet की त्यारी automatic हो जाएगी, लाइक, आपके पास subject commerce है, तो आपके, आपने net की त्यारी की commerce की, ठीक है, और आपने estet का PGT का form भरा commerce का, तो आपको ये पता है, कि जो commerce का section है, वे 60 marks का आता है, estet की अंदर specific subject, ऐसे ही, और estet के अंदर जो questions आते है, वे हमारे most complicated questions आते है, वे हमारे आते है, post graduation level की question, अगर आप net की त्यारी करते हो, क्यूंकि आपको पता है, कि net का exam भी crack करना काफी tough है, like estet, लेकिन net में जब आप त्यारी कर रहे हो, तो आपका पूरा का पूरा syllabus cover हो जाएगा, post graduation level तक का, आप complicated questions cover कर लोगे practice के through, तो आपका उसी तरीके से, जब आप estet का vapor attempt करोगे, तो आपका estet का भी automatic clear हो जाएगा, समझ दो है मेरी बात, तो आप एक common चीज़ को देखिए, कि common क्या है दोनों में, और मुझे त्यारी कैसे शुरू करनी है, तो यह आपके लिए काफी useful रहेगा, I hope आपको समझ में आया होगा कि मैं आपको क्या सुझाना जा रही हूँ, ठीक है, अब मैं आगे आपके लिए, नेट से related वीडियोज ले की आऊंगी, morning में में डालूँगी, नेट से related वीडियोज, and evening में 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 डालूँगी, एस्टेटियसी नेट से related वीडियो, जिससे कि, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर्स है, या जो upcoming सब्सक्राइबर्स है, वे potential सब्सक्राइबर्स जो है, उनको भी मेरे चैनल के थ्रूँ useful information मिलती रहे, और I hope आप से भी का, I wish आप से भी का जो एस्टेट सीडिया डिया नेट है, अगर आप में चैनल को फोलो करते हैं, आप आपके concepts clear हो, आपका exam clear हो, मेरे चैनल के साथ बने रहे है, thank you for watching my video, and मेरे चैनल को आगे जरूर share कीजिएगा, जिससे जो आपके friends है, या कोई भी student है, उनके concept भी clear हो, उनकी जो भी doubts है, उनका भी clear हो, आखिर उनका भी तो भला कीजिए, ठीक है, ताकि उनके भी doubts क्लियर हो ओके, thank you for watching my video